हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वस्थ और मस्त होंगे। और अभी कुछ पंद्रह दिनों से मैं पहाड़ों में ही था। इससे पहले हमारी एक भागवत कथा हो रही थी नैरना माता मंदिर में, और अभी हाल फ़िलहाल दौला ग्राम सभा में भागवत हो रही है और आज उसका पारायण है। तो आज पारायण होने के बाद अब फाइनली अब हम घर को जाएँगे हल्द्वानी के लिए। तो, तो अभी दोस्तों मैं गवर्नमेंट मिडिल school जो दौला ग्राम सभा का है, प्राइमरी school है ये ये इसके ग्राउंड पर खड़ा हुआ हूँ। तो बड़ा अच्छा school है, यहाँ पर बड़ा सुंदर school है और यहाँ आकर बड़ा अच्छा लग रहा है क्योंकि ये टॉप पे है और नीचे। अभी तो दोस्तों school की छुट्टी पड़ी हुई है, फिर आज संडे भी है, वैसे भी school की अभी एक डेढ़ महीने की छुट्टी होंगी। गाँव में क्या सभी जगह अभी छुट्टियाँ चल रही हैं। तो और देखिए कितनी सुंदर व्यवस्था है, पहले बच्चे आते हैं, मंदिर के दर्शन करते हैं और फिर इस गेट से school में पढ़ने जाते हैं। और आप देखिए चारों तरफ़ देख सकते हैं चीड़ के पेड़ हैं, घना जंगल है और ऊपर एक ग्राउंड पे कितना प्यारा school बना है। तो पढ़ने के साथ साथ प्रकृति का आनंद भी लो और ऐसा लग रहा है कि जैसे हम भी बच्चे हों और अभी इस school में पढ़ने चले जाते हैं, क्योंकि ऐसे स्कूलों की बात ही कुछ और है जो इस तरीके से बने गए हैं। नहीं तो अधिकतर रोडों पे, रोड के पास है, बहुत आना जाना इजी हो जाता है। यहाँ से थोड़ा सा रोड नीचे है और नीचे से करीब 200-250 मीटर ऊपर चल के आना पड़ता है। तो और school से नीचे का रास्ता देखिए, मैं तो अगर यहाँ पर दो तीन महीने रह लूँ तो शायद एक डेढ़ किलो वज़न कम हो सकता है, क्योंकि ऊपर चढ़ना और उतरना कब 200 से 250 मीटर तो है रोड से। और रास्ते देखिए बिल्कुल पत्थरों से बने हुए हैं, रास्ते अच्छे बने हुए हैं। और यहाँ के बच्चों को तो खैर आदत है, वो तो बड़े प्यार से दौड़ते हुए आ जाते हैं। हम जैसे लोग जो शहरों में रहते हैं उनको बड़ा टफ होता है यहाँ आना, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि तो मैं अक्सर यहाँ पहाड़ों में में आना जाना मेरा है, तो मैं आता जाता रहता हूँ, लेकिन फिर भी टफ है। तो अभी हमारा यहाँ पलायन हो चुका है और अब हम सब पूरी टीम हमारी अब घर को जा रही है। हमें हल्द्वानी जाना है, हमारे हेम भाई को कहाँ जाना है?
हमको मछोड़ सल्ट बमन गाँव।
मछोड़। इनको मछोड़, हाँ मतलब पहाड़ में ही है, वहीं जाना है इनको अपने घर। तो अभी अब हम हल्द्वानी की तरफ जाएंगे।